हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे Sama ke chawal ki चटपटी खिचड़ी नवरात्रि व्रत के लिए। चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। हम सबसे पहले एक मिक्सी जार में आठ से दस काली मिर्च डालेंगे, दो टुकड़े अदरक के डालेंगे, दो टमाटर डालेंगे, आठ से दस हरी मिर्च डालेंगे, आप जैसा तीखा खाना पसंद करें। अब हम इस सभी को बारीक पेस्ट बना लेंगे। अब हम एक कुकर लेंगे, उसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल। आप जिसमें बनाना चाहते हो घी या ऑयल, उसमें बना सकते हैं। तेल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। पेस्ट बनाया हुआ हम सारा मसाला डाल देंगे। अब हम इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे। हमें मसाले को अच्छे तरीक़ा से भून लेना है। अब हम Sama ke chawal और आलू ले लेंगे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे आलू और इनको भी हम दो मिनट तक भून लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी Sama ke chawal या व्रत वाले चावल, एक कटोरी भुनी मूंगफली। इन सभी को हम दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आवश्यकता अनुसार पानी। आप जैसा खाना पसंद करें, अगर आप पतली खाना पसंद करते हैं तो आप उसी तरीके से डालें। और इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार सेंधा नमक। अच्छे से मिलाकर हम इसमें चार सीटी लगा लेंगे और हमारी मज़ेदार आलू Sama ke chawal की टेस्टी व्रत वाली खिचड़ी तैयार है। देखिए लग रही है ना कितनी मज़ेदार। अब हम इसे परोस लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। जय माता की।